Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi. मैं लाली वर्मा आप सभी विद्यार्थियों का पुनः मैग्नेट ब्रेन्स के हिंदी मीडियम चैनल पर हार्दिक स्वागत करती हूं और स्वागत करने के साथ ही आशा भी करती हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, खुश होंगे, प्रसन्न होंगे, अपने आप का ख्याल रख रहे होंगे, साथ ही साथ वीडियोस देख रहे होंगे। प्यारे विद्यार्थियों, हमने अपनी पाठ्य पुस्तक गोधूली का पाठ नौ स्टार्ट कर दिया है और शरद जोशी जी द्वारा रचित रेल यात्रा एक व्यंग्य है, जिसमें आपने सुना है तो समझा जरूर होगा कि किस प्रकार से लेखक ने रेल यात्रा का उदाहरण देते हुए राजनीतिक व्यवस्था पर करारा व्यंग किया है, करारी चोट की है कि आजकल आजकल क्या वो सदियों से चला आ रहा है, जैसी अंग्रेजों के समय नीति थी, बस व्यक्तियों में फर्क आया है परंतु नीति तो वही है। सत्ताधारी सत्ता कर रहे हैं, आम जनता पहले भी ग्रसित थी, दुखों से पीड़ित थी, आज भी आम जनता का वही हाल है। हाँ, कुछ परिस्थिति में सुधार अवश्य हुआ है, इसमें हम ऐसा नहीं कर सकते कि जैसा पहले था वैसा आज भी है। बहुत सारी ऐसी स्थितियां और परिस्थितियां हैं जिनमें परिवर्तन आए हैं सकारात्मक। यहां पर लेखक व्यंग्य के माध्यम से यह भी बताना चाहते हैं कि किस तरह से जो बिल्कुल आ, या यूं कहें कि लापरवाह होते हैं, वो किस तरह से अपनी बल या शक्ति के माध्यम से या दूसरी शक्ति के माध्यम से ऊंचाइयों पर पहुंच जाते हैं और जो लायक होते हैं वो रह जाते हैं नीचे। क्यों? क्योंकि उनके पास दूसरी वाली शक्ति नहीं है। तो कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार है, व्याप्त है, दिखाई नहीं देता, पता सबको है लेकिन स्पष्ट रूप से कहता कोई नहीं है। चलेंगे इस वीडियो में हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की ओर देखेंगे और इसमें आपको ध्यान देना होगा कि उत्तर कौन सा है। बताइएगा मुझे कमेंट करके। रेल यात्रा पाठ के रचयिता कौन है, जल्दी बताओ। विष्णु प्रभाकर, अनुपम मिश्र, शरद जोशी या Shiv Pujan Sahay? Come on fast. हाँ हाँ, शरद जोशी, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। अगला प्रश्न, शरद शरद जोशी जी का जन्म कौन से शहर में हुआ था? नासिक, उज्जैन, क्षिप्रा या इलाहाबाद? उज्जैन, अरे वाह यार, एकदम सही जवाब, बहुत बढ़िया। शरद जी की दृष्टि से असली यात्री कौन है? व्यंग्य रूप में लेखक ने असली यात्री किसको कहा था? टिकट वाला, लेखक, नौकरी वाला या बिना टिकट वाला? हम्म, बिना टिकट वाला। <laughs> क्यों भाई क्यों? क्योंकि उसी ने असली यात्रा का आनंद लिया। सही जवाब। रेल यात्रा करते हुए हम अक्सर कहां डूब जाते हैं? गहराई में, विचारों में, खाई में या नींद में? हुँ? कोई भी हम रेल यात्रा कर रहे हो, हम कहां खो जाते हैं, कहां डूब जाते हैं? विचारों में। चलिए, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा विचार, क्या बात है, कीप it up.
आगे, भारतीय रेल हमें किस दर्शन को समझाती है? भारतीय रेल कौन से दर्शन को हमें समझाती है? जन्म, नौकरी, मृत्यु या भगवान? हम्म, मृत्यु के दर्शन को। सही जवाब है, यस, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट, शरद जी की भाषा अत्यंत कैसी है? सरल, सहज, सरल और सहज, या दैनिक बोलचाल की भाषा? सरल भी है और सहज भी है, मतलब तीसरा वाला आपके अनुसार, बिल्कुल मेरे अनुसार भी यही है और सही भी यही है। की बेटा आगे, मुहावरे और हास परिहास का हल्का स्पर्श देकर इन रचनाओं को कैसा बना दिया लेखक ने? रोचक, कमजोर, कठिन या हिंसात्मक? कैसा बना दिया? मुहावरे और हास परिहास देकर लेखक ने इसको कैसा बना दिया है? रोचक, इंटरेस्टिंग, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया उत्तर आपका। शरद जोशी ने भारतीय रेल की अस्त व्यस्तता अर्थव्यवस्था के बहाने भारतीय राज व्यवस्था की क्या खोली है? पोल, दरवाजा, बुद्धि या इनमें से कोई नहीं? पोल खोली है। वाह, क्या बात है भाई, अच्छा कर रहे हैं आप लोग। बड़ी पीड़ा के सामने छोटी पीड़ा कैसी होती है? बड़े दुख के सामने छोटा दुख कैसा होता है? लेखक ने ऐसा क्यों कहा था कि बड़ी पीड़ा के सामने छोटी पीड़ा क्या होती है? बड़ी, छोटी, नगण्य या बहुत बड़ी? नगण्य। नगण्य का अर्थ होता है शून्य, मतलब बिल्कुल कुछ भी नहीं, है ना? ना। वेरी नाइस। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है, भारतीय रेलों का क्या काम है? एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना, ठीक है, दूसरी जगह जाना, एक जगह जाना, या इनमें से कोई नहीं। एक जगह एक जगह से दूसरी जगह जाना, यस। स्टेशन पर रेलगाड़ी किसके नजदीक रुकी होती है? प्लेटफॉर्म, सिग्नल, टिकट काउंटर या इनमें से कोई नहीं? कहां रुकती है? सिग्नल। ईश्वर आपकी, क्या लिखा जल्दी बताओ, ईश्वर आपकी यात्रा सफल करे, यह कथन कब कहते हैं? यात्रा के दौरान या फिर शादी के दौरान? कोई भी दूल्हा बन के जा रहा है, आप कहेंगे ईश्वर आपकी यात्रा सफल करे, या घूमने के दौरान या मरने के दौरान? तो यात्रा के दौरान।
रेलगाड़ी चलाने में ड्राइवर और किसकी जरूरत होती है भाई? गार्ड की, यात्री की, डब्बे की या शिक्षक की? चलाने में हम्म गार्ड की। भारतीय रेल की प्रगति की बात कौन कर रहे हैं? मुख्यमंत्री बिहार, लेखक शरद जोशी, रेल मंत्री या सभी रेलकर्मी? रेल में विकास हो रहा है, कौन करता है ये बात? हम्म रेल मंत्री। ससुराल बड़ा आराम है तो छोटा आराम क्या है? बाल बच्चों की सेवा, सामाजिक सहयोग, आर्थिक सहयोग या आरक्षण? बताओ जल्दी। ससुराल बड़ा आराम है तो छोटा आराम क्या है? छोटा आराम है <laughs> आरक्षण या रिजर्वेशन। रेल यात्रा में भीड़ की स्थिति में रेल यात्री किससे लटकते हैं? बहुत अधिक भीड़ हो तो रेल यात्री किससे लटकते हैं? पायदान से, छत से, रस्सी से या खिड़की से? कहां पर लटक लटक कर चढ़ जाते हैं? पायदान से। रेल की प्रगति देखने के लिए आपको कहां घुसना चाहिए? क्या कहा था लेखक ने कि यदि रेल की प्रगति देखना है तो एक बार रेल मंत्री के कक्ष में। अरे नहीं बाबा, घुसने कौन देगा? तो रेल विभाग के कार्यालय में। नो, ये भी तो आम व्यक्ति के लिए इतना आ, मतलब आसान नहीं है। रेलगाड़ी के डब्बे में, यस, यही कहा था ना, तो स्टेशन मास्टर के कमरे में, तो रेलगाड़ी के डब्बे में। रेल यात्रा पाठ साहित्य की कौन सी विधा है? विधा मतलब समझते हो, जैसे काव्य साहित्य और गद्य साहित्य में विधाएं होती हैं, लिखने का तरीका। जैसे गद्य खंड में देखें तो निबंध, रिपोर्ताज, व्यंग, ये सब अलग मतलब विधा में आते हैं। तो ये विधा में भी क्या है? कहानी है, व्यंग है, कविता है या नाटक है? व्यंग्य है, यस। हिंदी साहित्य में शरद जोशी जी किस रूप में पहचाने जाते हैं? बताइए, किस रूप में उनको जाना जाता है? कवि, व्यंग्यकार, समालोचक या कहानीकार? तो उनको व्यंग्यकार के रूप में जाना जाता है। भारतीय समाज और राजनीति में चाल चरित्र का उल्लेख किस पाठ में है? चाल चरित्र का उल्लेख निबंध, अष्टावक्र, ग्राम गीत का मर्म या रेल यात्रा? हम्म रेल यात्रा में, यस। रेल यात्रा पाठ में लेखक ने रेल की किस बात पर व्यंग किया है? सिग्नल, डिब्बा, बुद्धि, स्टेशन। उन्होंने सिग्नल, सिग्नल, रेल का सिग्नल सुना, बहुत बढ़िया। इसी तरह से बने रहिए हमारे साथ, हर एक विषय के वीडियोस आप देखिए। आपको पता है ना, मैग्नेट ब्रेन सातवीं से बारहवीं तक की ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन शत प्रतिशत फ्री प्रोवाइड करता है। साथ ही साथ सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाएं जैसे NTSC, olympiad, IIT, JEE, NEET, UPSC, bank, insurance, सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस आप देख सकते हैं आपके फेवरेट चैनल मैग्नेट ब्रेन्स पर। तभी तो मैग्नेट ब्रेन्स बन चुका है भारत का नंबर वन प्लेटफॉर्म। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, बने रहिए हमारे साथ।
आप जा सकते हैं यूट्यूब, फेसबुक पर भी जा सकते हैं, इंस्टा पर भी जाइए, ट्विटर पर जाइए और अपने अपनी फेवरेट चैनल, अपने विषय, अपने फेवरेट विषय के बारे में जानकारी प्राप्त करिए। वीडियोस देखिए ध्यान से, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि आपका और हमारा साथ बना रहे यूं ही मजबूती के साथ। मिलते हैं Next Video में। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, बाय बाय। यात्रा की है किसने रेलगाड़ी की, बताना मुझे। Thank you so much.